हलो इस्टुडेंट आज का टॉपिक है इन डिस्क्रीट टॉपालजी इन डिस्क्रीट टॉपालजी वो टॉपालजी होती है जिसमें सिफ दो सेट एक्जिस्ट करें जैसे कि मालो कोई टॉपालजी है हम ले लिए हैं तो उसमें जो सेट होगा वो या तो 5 हो या तो पूरा set हो जाए उसी को हम indiscreet topology बोलेंगे और एक relation है जो कि discrete और indiscreet topology में है तो discrete में हम power set लेते हैं discrete topology में हम power set लेते हैं तो और इसमें सिर्फ set लेते और 5 element लेते हैं तो इसका मतलब है कि जो indiscreet topology है वो discrete topology में contained रहता है Thank you